हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका आईपी SOLUTION में। देखिए, बिहार दारोगा का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ गया है। अभी से अगर बात करें तो मात्र चार दिन का समय है आपके पास। 22 दिसंबर को एग्ज़ाम होने वाला है। 21 दिसंबर को आपको सेंटर पे पहुंच जाना होगा, जिनका सेंटर दूर है। वैसे तो ज़्यादातर स्टूडेंट का सेंटर उनका होम सेंटर ही है, अपने डिस्ट्रिक्ट में ही है या डिस्ट्रिक्ट से सटे हुए किसी और डिस्ट्रिक्ट में है। ज़्यादा दूर सेंटर इन्होंने नहीं बनाया है। चार दिन में आपको क्या करना है ये मैं बताऊंगा इस वीडियो में। और सबसे बड़ी आ, समस्या ये है, बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करके ये बोल रहे हैं कि सर नेगेटिव मार्किंग में कंफ्यूजन है, इसमें बताइए कितना पे नेगेटिव है, क्या करें इसमें नहीं करे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप आ, लगातार तैयारी कर रहे हैं बिहार दारोगा की, और जहां पे भी जिस प्रश्न में कंफ्यूजन हो उसमें आप निगेटिव में रिस्क लेने में नहीं चूकेगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि पांच प्रश्नों पे एक निगेटिव है। ठीक है, अगर आप पांच गलत करते हैं तो एक सही से आपका काटा जाएगा। तो आपने पढ़ा है, अच्छे से तैयारी किया है, तो ऐसा नहीं है कि पाँच में आपका पाँचों गलत हो जाएगा। तो आप निगेटिव मार्किंग में रिस्क ले सकते हैं, इसमें कोई, हाँ, जो स्टूडेंट महीने दो महीने से डेढ़ महीने से तैयारी कर रहे थे, बिल्कुल नए थे इस फील्ड में, जनरल स्टडीज़ में, तो वो थोड़ा सा सोच समझ करके आप निगेटिव में हाथ लगाएंगे, क्योंकि लगातार अगर गलती करते जाएंगे तो आपका सही से भी गलत हो जाएगा। तो जो लोग पढ़े हुए हैं और थोड़ा-थोड़ा जहाँ पे कंफ्यूजन है उसमें आप चूकेंगे नहीं, निगेटिव में आप अपना हाथ ज़रूर लगाएंगे, क्योंकि चांसेस है कि ज़्यादातर आपका सही होगा, निगेटिव में आपका नहीं जाएगा। तो पाँच में एक निगेटिव है, निगेटिव मार्किंग ऐसे किया जाएगा आपका। तो अब जो है आप लोग मैसेज नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर दस में है या पाँच में है, बहुत बड़ी कंफ्यूजन ये बनी हुई है, इसको क्लियर कीजिए। तो मैं आपको बता दूं कि पाँच में आपको, और साफ-साफ एडवर्टीजमेंट में भी इन्होंने लिख दिया था कि पाँच में से निगेटिव लिया जाएगा। इस बार जो है वैकेंसी अच्छी खासी है, चौबीस सौ लगभग वैकेंसी है, तो रिजल्ट आपका होगा। और कटअप अगर सेवेंटी परसेंट आप करते हैं तो आप मान लो कि आपका रिजल्ट हो जाएगा। इसमें आपको सबसे ज़्यादा जो फोकस करनी है वो करंट अफेयर के ऊपर। मैं स्टार्टिंग से ही बोल रहा था, इसमें लगभग बीस प्लस ही करंट अफेयर से प्रश्न पूछे जाएंगे। अब चाहे वो करंट अफेयर हो, हिस्ट्री हो, Geography हो, डिटेल्स में पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम आपको प्रश्नों को हल करना है, क्वेश्चंस करने हैं। करंट अफेयर मैंने लॉन्च किया था, वार्षिकी एक साल का करंट अफेयर लॉन्च किया है, दिसंबर दो हज़ार अठारह से नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक का पूरा न्यूज इसमें कवर किया गया है, और नवंबर से ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। ओके, अब करंट अफेयर में ये जो एमसीक्यूज दिया हुआ है, एमसीक्यूज को ही अब सॉल्व करेंगे। मैंने जो करंट अफेयर लॉन्च किया इसमें डिटेल्स में न्यूज़ लिखा हुआ है और साथ ही साथ लास्ट में एमसीक्यूज विथ एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है। तो जो लोग इसे परचेस किए हैं, दो से तीन दिन में, दो दिन में आप कोशिश कीजिए कि जितना जो एमसीक्यूज है वो मैं एक बार फिर से कर लूँ, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा और एक्सप्लेन किया हुआ है यहाँ पे तो अच्छे से रिवीजन हो जाएगा। प्रैक्टिस सेट मैंने जो लॉन्च किया था उसमें दस प्रैक्टिस सेट थे, तो आपके पास जो भी प्रैक्टिस सेट है डेली दो से तीन सेट लगाइए। दो डेली जो है कम से कम दो लगाना है, तीन कम से कम आप कोशिश कीजिएगा दो से तीन लगाइए, क्योंकि समय नहीं है अब नया प्रश्न पढ़ने के लिए, नया कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Bihar G.k- की अगर बात करें तो Bihar G.k- आप नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि Bihar G.k- से प्रश्न नहीं बनते हैं। पिछले वर्ष जो दारोगा का एग्जाम हुआ था उसमें Bihar G.k- से प्रश्न न के बराबर एक प्रश्न सिर्फ पूछा गया था, तो इसमें आप टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। थोड़ा बहुत अगर हो सके तो एमसीक्यू जो है वो सॉल्व कर लीजिएगा Bihar G.k- से, बाकी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अभी से भी अगर आप परचेस करना चाहते हैं इसे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर परचेस कर लीजिए और करंट अफेयर को सॉल्व कीजिए जो एमसीक्यूज दिया हुआ है, और प्रैक्टिस सेट दो से तीन डेली अभी से भी लगाइए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। अब देखिए, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि कौन कौन टॉपिक पे आपको ध्यान देना है। साइंस से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। अब साइंस की अगर बात करें तो साइंस में भी डिटेल्स में नहीं पढ़ना है आपको। प्रैक्टिस सेट अगर लगाएंगे तो उसमें भी साइंस दिया हुआ है। अलग से अगर आप पढ़ना चाहें तो आप स्पीडी पढ़िए। स्पीडी रेलवे का जो आता है उसमें लास्ट में देखेंगे तो एमसीक्यूज भी और वन लाइनर क्वेश्चन भी दिया हुआ है। स्पीडी के अलावे अब कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है साइंस के लिए। उसमें पीसीएम, सॉरी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, पीसीबी, ये तीनों का प्रश्न मिल जाएगा। तो पतली सी पुस्तक है और सबके पास ये पुस्तक होगा क्योंकि रेलवे की बहुत ही बड़ी वैकेंसी आई हुई थी और सबने ये पुस्तक खरीदी थी, तो आप इसी से साइंस को कवर कीजिए। इसके बाद हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री का तीन पार्ट है। हिस्ट्री भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है डिटेल्स में। अब जितना ज़्यादा हो सके प्रश्नों को सॉल्व कीजिए, चाहे प्रैक्टिस सेट से हो या अलग आपके पास प्रश्न हो तो उसको सॉल्व कीजिए, क्योंकि हिस्ट्री से, हिस्ट्री से भी मैक्सिमम क्वेश्चन होते हैं। पंद्रह प्लस क्वेश्चन आपका हिस्ट्री से होगा। करंट अफेयर मैंने आपको बताया कि बीस प्लस आपका करंट अफेयर से पूछा जाएगा। स्टेटिक जीके भी आप रट लेंगे, स्टेटिक जीके से भी लगभग दस से पंद्रह प्रश्न यहाँ से भी बन जाएंगे। इसके बाद Geography की अगर बात करें तो Geography भी अब जो है अगर लूसेंट का ऑब्जेक्टिव है आपके पास तो उसको एक बार देख लीजिए। लूसेंट से ज़्यादा नहीं पढ़िए, या कोई भी ऑब्जेक्टिव बुक हो आपके पास तो उसी को पढ़िए, अलग से मत पढ़िए क्योंकि अब समय नहीं है। मैक्सिमम कोशिश कीजिए कि 500 Geography का क्वेश्चन 5-500 सबका आप कंप्लीट कर लीजिए जो आपको महत्वपूर्ण लगे वहाँ से। ओके, तो ये सब है। इसके बाद इकोनॉमिक्स से कम प्रश्न पूछे जाते हैं, उतना नहीं, और पॉलिटी से, पॉलिटी में जो है वो आर्टिकल आप देख लेंगे। ओके, और आर्टिकल के अलावे जो भी हाल ही में संशोधन किए गए हैं और जो बिल पास किया गया है, अभी जैसे जो बिल पास किया गया है नागरिकता बिल, ये सब जो है वो करंट अफेयर में पॉलिटी में ही आ जाएगा। तो नागरिकता से संबंधित आप देख लेंगे पॉलिटी में नागरिकता किस में आता है, किस अनुच्छेद के तहत नागरिकता जो है वो किस देश से लिया गया है, ये सारी चीज़ें आप देख लेंगे। नागरिकता के लिए क्या-क्या जो है वो प्रावधान है, नागरिकता, भारत की नागरिकता कैसे मिलती है, और इसमें जो अभी चेंजेस किए गए हैं, पहले 12 साल था अब 5 साल कर दिया गया है, तो जो भी चेंजेस किए गए हैं उसको आप एक बार देख लेंगे। करंट अफेयर पॉलिटी बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। हाँ, अभी जो जम्मू कश्मीर या जो यूटी बना है लद्दाख और जम्मू कश्मीर, उसमें आर्टिकल को देख लेंगे 370 को और 35 ए को, ये किससे संबंधित है, यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। तो जो भी अभी नए संशोधन हुए हैं वो सब देख लेंगे आप लोग, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। ये सब करंट अफेयर के साथ साथ पॉलिटी की बात है। इकोनॉमिक्स में मैं आपको बता दूं इकोनॉमिक्स में क्या करना है। इकोनॉमिक्स में करंट अफेयर का ही इकोनॉमिक्स पूछा जाता है। एक तो आप जीडीपी जरूर आप पढ़ेंगे, पिछले बार भी जीडीपी पूछा गया था, उसमें जीडीपी का डेफिनेशन पूछा गया था कि जीडीपी कहते किसको हैं। अभी जो इंडेक्स है, इंडेक्स एक जरूर देख कर जाएंगे आप, आ, हर क्षेत्र में भारत की क्या स्थिति रही है वो जरूर देख लेंगे। और आ, चाहे कोई कंपनी हो या कोई पत्रिका हो, किसने रैंक के बारे में, भारत के रैंकिंग के बारे में क्या कहा है, ये एक बार जरूर देख लेंगे, इसे भी देख लेंगे। इसके बाद बजट को देख लेंगे, बजट में क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं ये सब देख लेंगे। इकोनॉमिक सर्वे को भी जरूर देख लेंगे। ये चीज़ें जो है इकोनॉमिक्स की बात कही गई, यहाँ पे इकोनॉमिक्स में ये चीज़ें देखेंगे। तो ऐसे जो है आपको तैयारी करना है और ज़्यादा अब समय नहीं है। इकोनॉमिक्स अगर बिहार की बात करें तो बिहार इकोनॉमिक्स का वीडियो मैंने बना रखा है, आप सर्च करेंगे इकोनॉमिक्स सर्वे, बिहार का इकोनॉमिक्स सर्वे, तो आपको हमारे चैनल पे वो वीडियो मिल जाएगा, जिसमें मैंने बीपीएससी और बिहार दारोगा दोनों के लिए सम्मिलित रूप से बनाया था। बिहार का बजट भी मैंने बनाया था, तो बजट को और इसको जरूर देख लेंगे। ओके, हाँ, एक चीज़ और आप देखेंगे, जनसंख्या।
जनसंख्या को भी देख कर ही जाएंगे, जनसंख्या एक बार देख लेंगे, आ, किसी भी बुक में आपको जनसंख्या मिल जाएगा, वहाँ पे सेक्स रेशियो ये सब जो है आप एक बार देख लेंगे। ओके, जैसे अभी अगर 65वीं BPSC की बात करें तो इसमें यहाँ से भी प्रश्न, पॉपुलेशन से भी प्रश्न पूछे गए थे और ख़ास करके बिहार से प्रश्न पूछा गया था। तो एक बार इस टाइप के प्रश्नों को देख लेंगे, हल कर लेंगे आप। तो ये है, आपको मात्र 4 दिनों में ऐसा करना है और एक सुबह में आपको लगाना है प्रैक्टिस सेट, दूसरा दोपहर में और तीसरा शाम को लगाना है। और एक प्रैक्टिस सेट में मैक्सिमम जो टाइम देना है आपको वो 30 मिनट देना है, 30 मिनट से ज़्यादा समय आपको नहीं देना है। ओके, दूसरा में भी वैसे ही करना है और तीसरा में भी वैसे ही करना है। इसके बाद तीनों जो सेट आप लगाएंगे, तीनों सेट लगाने के बाद मान लिया कि पहला सेट आपने लगाया, उसमें आपका 60 मार्क्स आया। अब इसमें गलतियां कहाँ कहाँ पे हो रही है उस समय नहीं देखेंगे, आंसर मिला करके अब जो है वो रात को 1 घंटे इसके लिए समय देंगे कि इन तीनों सेट में कहाँ कहाँ चूक हुआ, कहाँ कहाँ पे गलती हुई, इसको आप देख लेंगे एक बार, तो आपका क्लियर हो जाएगा। तो ऐसे जो है आपको अब मात्र 4 दिन में करना है। समय से पहुंच जाइए सेंटर में। हाँ, सबसे बड़ी चीज़, आप जब अपना नाम फिल करेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, नेम, रोल नंबर, जो आपको OMR सीट मिलेगा उसमें आपको गलती नहीं करनी है। बहुत सारे स्टूडेंट OMR सीट में ही गलती कर जाते हैं, या तो नेम फिल करने में, रोल नंबर, सेंटर का जो कोड होता है वो सब फिल करने में गलती कर जाते हैं। तो उसमें सावधानीपूर्वक आपको समय दिया जाता है 15 मिनट का। आप पहले अच्छे से पढ़ लेंगे, इसके बाद ही पेन लगाएंगे उसमें। ओके, ब्लैक पेन ही आप लेकर जाएंगे, ब्लैक या ब्लू भी शायद ऑप्शन में अब आता है, तो दोनों में से कोई भी आप लेकर जा सकते हैं। तो कोशिश कीजिएगा ब्लैक पेन ही लेकर जाइएगा और अच्छा सा पेन, 2 पेन आप कम से कम ले जाएंगे अपने साथ, ठीक है। तो OMR सीट जो होगा, OMR सीट को अच्छे से आपको फिल करना है। तो ऐसे करनी है तैयारी। अब समय नहीं रह गया है कुछ नया पढ़ने के लिए, जो आपने पढ़ा है बस उसी को रिवीजन कीजिए। करंट अफेयर पे विशेष ध्यान दीजिए, अभी से भी समय है और 2-3 दिन में करंट अफेयर को पढ़ लीजिए। और मेरा जो करंट अफेयर है एक साल का जो मैंने बनाया उसमें जो MCQs दिया हुआ है उसको आप ज़रूर देख कर जाएंगे। ओके, तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई भी प्रश्न हो, आपके मन में कोई डाउट हो, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिए। ओके, या व्हाट्सएप नंबर पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.